असलाम लेकूम आज मैं आपके साथ सेयर करूँगी सफेद मटर के चाट की रेसिपी जो कि बहुत ही जल्दी और बहुत ही रेस्टी बनता है आप इसे रमजान में इफ्तार के वक्त बनाएं सबको बहुत पसंद आता है तो चलिए देख लेते हैं केसे बनता है वीडियो पस इसे फूल चुका है तो अब मैं इसका जो पानी है यह निकाल दूगी तो यह मैं पानी निकाल दी हूँ अब मैं इससे डालूँगी प्रेसर कुकर में तो यहां कुकर ले लिए हूँ इसमें डाल दूगी मतर को साथ में डालूँगी पानी तो जिस कप से मैं मतर ली थी उ बढ़ी डाल देंगे अच्हेशे मिख्स करे लेंगे सन्लिश्णों को मैं इसको अपने ठंदा होने देंगे यहां रपल दील हो चुक है है यह दिखें मटर हमारा अच्छे से गल चुक है देख सकते हैं कितना बढ़िया के लिए मैं दिखाती हूँ इसे तोड़ के इसे ही चाहिए एसे थोड़ा से चला देंगे मैं इसे एक बॉल में निकाल लूँगी त्यानि काल ली हुमें, मैं डाल दूँगी इसमें आदा छोटा चमस काला नमा, आदा छोटा चमस डालूँगी लालमीश पाउडर, आदा छोटा चमस घर मसाला पाउडर, आदा छोटा चमस चाट मसाला पाउडर, सभी चीजों को पहले मिला लेंगे, अच्छा से मिला लिए हूँ और मैं डालूंगे यहां उबला हुआ आलू आदा कपले लिए हूँ दो बड़े चमस बारी कटा हुआ प्याज डाल दूंगी दो बड़े चमस बारी कटा हुआ टमाटर एक छोटा चमस डाल लिए हूँ बारी कटा हुआ हरा मीट आदा छोटा चमस बारी कटा हुआ अद्रक हरा धिनिये डाल देंगे और अच्छ से मिक्स कर लेंगे यहां मटर का चाट बनकर तयार हो चुक है अब मैं इसे सो कर लूँगी तो यहां बाउल ले ली हूँ इसमें निकाल लूँगी यह बहुत ही टेश्टी बनता है आप इसे एक बास जरू ट्राइ किजिएगा इस तर निकाल ली हूँ और अब मैं इसके उपर से डालूँगी थोड़ा सा प्याज थोड़ा से टमाटर बारी कटा हुआ हरा मिर्ज और इमली की खटी मिठी चटनी डाल देंगे इससे बहुत ही टेश्टी लगता है आप एक बास जरू ट्राइग किजिएगा इस तरह से थ थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर डालेंगे मजदा सा मटर का चाट बनकर तयार है बहुत ही टेश्टी बनता है अगर आप इसे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरा मिर्ज इसकिप कर सकते हैं बहुत ही टेश्टी बनता है आप इसे एक बास जरूर ट्राइग कीजिए मेरी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बतायेगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो का लाई कमेंचनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत सउक्रिया मिलते हैं करने